नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News और मैं हूं आपके साथ आभा। हमारे देश में बेटियां कितनी भी आगे बढ़ जाए, लड़कों के कंधे से कंधा मिलाकर चल ले, लेकिन आज भी लड़कों की चाहत बरकरार है। भले ही बेटियां बेटों से समझदार हो, ज़्यादा जिम्मेदार हो, लेकिन वारिस के नाम पर बेटे का ही नाम लिया जाता है। ऐसा क्यों होता है पता नहीं, पर आज एक खबर सामने आई जिसे देखकर मन दुखी हुआ। खबर है झारखंड से, जहां सरायकेला में रहने वाले एक 60 साल के बुजुर्ग ने बेटे की चाहत में 35 साल की महिला से दूसरी शादी कर ली। अपनी उम्र से भी आधी उम्र की लड़की से बुजुर्ग ने अपना दूसरा विवाह कर लिया। हैरानी की बात है कि ये शादी उसने अपनी पहली पत्नी की रजामंदी से की। बुजुर्ग का नाम है लाल मोहन महतो। इन्होंने 35 साल की चैती महतो से पूरे रीति रिवाज के साथ सात फेरे ली। लालमोहन की पहली शादी 30 साल पहले सरला महतो से हुई थी। अब इन्होंने ये दूसरी शादी क्यों की, ये पूछने पर बताते हैं कि इनके सरला महतो से दो बेटियां हुई, जिनमें से एक बेटी की शादी भी हो गई है। जब पहली पत्नी से लालमोहन को बेटा नहीं हुआ तो इन्होंने दूसरा विवाह करने का निर्णय लिया, जिसके बाद लालमोहन ने चैती महतो से विवाह कर लिया। इस शादी में लालमोहन की पहली पत्नी का परिवार भी शामिल हुआ। क्षेत्र के समाजसेवी रामरतन महतो ने बताया कि अगर दोनों परिवार खुशी-खुशी आपस में संबंध बनाए रखें तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। उन्होंने बताया कि चैती महतो की शादी भी नहीं हो पा रही थी और धीरे-धीरे उसकी उम्र भी बढ़ती जा रही थी। ऐसे में दोनों ही परिवार के लिए ये ठीक निर्णय रहा। अब प्रश्न ये भी उठता है कि क्या इस शादी के बाद उन्हें पुत्र प्राप्ति होगी? अब ये तो भगवान जाने, लेकिन इस खबर में एक बात तो सामने आई कि आज भी हमारे देश में बेटों की चाहत बरकरार है। बात थोड़ी अटपटी है पर खबर सही है। इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं और अपने आसपास की और भी नई ताज़ा खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए SBT News और बने रहिए हमारे साथ। Thank you. दिन भर की ताज़ा और ज़्यादा खबरों के लिए पढ़ते रहिए सांध्य बॉर्डर टाइम्स न्यूज़पेपर और इसे लगवाने के लिए कॉल कीजिए nine seven eight three two four eight zero nine eight पर। और हाँ, आप इस नंबर पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। Thank you.
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।